priyankagandhi पर एफआईआर, abhishar_sharma को गिरफ्तार करो। और CAG ने फिर से कहा है कि पहले आयुष्मान भारत और अब सड़क निर्माण में कितना बड़ा स्कैम हो रहा है। लेकिन सोचिए, टीवी अखबार बोल नहीं रहा है और जो पत्रकार बीजेपी से सवाल पूछ रहे हैं उनकी गिरफ्तारी का ट्रेंड चलाया जा रहा है। कल इनकी बारी हो सकती है, परसों हमारी बारी भी आ सकती है। आपको पता है CAG के जो भी प्रमुख हैं उनका नाम क्या है? गिरीश चंद्र मुर्मू। मैं बार-बार कह रहा हूं, जब इस देश के दलित, पिछड़े, आदिवासी हर सिस्टम पर होंगे तो डाइवर्सिटी आएगी और तब जाकर तय हो जाएगा कि अगर गलत हो रहा है तो लोग उसके खिलाफ बोलेंगे। मणिपुर के एमपी आरोप लगा रहे हैं कि उनको बोलने ही नहीं दिया गया, ये भी सोशल मीडिया पर खबर वायरल है। और एल्विश यादव, अ, लगातार लोग उनके कुछ इस तरह के वीडियो जारी कर रहे हैं जिससे साफ दिख रहा है कि वो बीजेपी के समर्थक और संघी ही नहीं, महिला विरोधी भी है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak। तो सबसे बड़ी खबर की शुरुआत एक एक खबर करके बताऊंगा और उसके बाद वो तमाम खबरें जिसकी जिसका विश्लेषण भी होगा। लेकिन सबसे पहले बात बहुजन समाज के लिहाज से सबसे बड़ी खबर की, जो रवीश कुमार, अजीत अंजुम, abhishar_sharma या पुण्य प्रसून वाजपेयी या साक्षी जोशी आपको नहीं बताएंगे। मैं बार-बार कह रहा हूं, मैं किसी के खिलाफ या विरोध की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ खबर बता रहा हूं। तमाम सवर्ण पत्रकार बीजेपी के विरोधी हो सकते हैं, कांग्रेस के समर्थक हो सकते हैं, लेकिन वो बहुजन अधिकार के समर्थक नहीं होते हैं। वो सपा, बसपा, आरजेडी, जेडीयू या आपके खास इनकी खबर भी दिखा दें, इन नेताओं का इंटरव्यू तो दिखा सकते हैं क्योंकि उनको भी व्यूज चाहिए। लेकिन अगर इनसे पूछिए कि एससी, एसटी, ओबीसी के संवैधानिक अधिकार आरक्षण की खबर दिखाओ तो ये नहीं दिखाएंगे। देश भर में लगातार एससी, एसटी, ओबीसी के बच्चों के दाखिले नहीं हो रहे हैं। नौकरियां जो है अभी पूसा जो, जो एक कृषि वैज्ञानिक संस्थान है उसमें लगभग 250 वैकेंसी निकली है। हर डिपार्टमेंट के वैकेंसी को अलग कर दिया गया है। तो ये सब खबरें आपको वहाँ नहीं मिलेगी। ये सब हक अधिकार की खबरें देखना चाहते हैं तो National Dastak पर ही देखना पड़ेगा। ये है अनिरुद्ध मंडल, अनिरुद्ध सिंह विद्रोही। आज छोटूलाल बसावा ने भी ट्वीट किया, ये युवा अकेले अपने दम पर, सोचिए, जिसकी मांग अखिलेश यादव और मायावती ट्विटर पर बैठ के कर रही हैं, उसके बाद भी योगी ने कहा है नहीं करेंगे। उसके बाद भी अनिरुद्ध सिंह विद्रोही लगातार सड़कों पर उतरकर एक ऑटो गाड़ी से, उनके पास न खाने के लिए हैं न संसाधन है, उसके बाद भी वो जाति जनगणना को लेकर जागरूकता अभियान चला रहे उस यूपी में जहां पता नहीं आपके साथ कब क्या हो जाए।
जिस दौर में प्रियंका गांधी पर एफआईआर हो रहा है, प्रशांत कनौजिया जैसे लोगों को जेल में डाल दिया जा रहा है, उस दौर में इस पिछड़े समाज का बेटा लगातार सड़कों पर अपना घर परिवार सब छोड़कर अपने सामाजिक हकों के लिए, मंडल कमीशन की सिफारिशों को लागू कराने के लिए, जाति जनगणना के लिए सड़कों पर घूम रहा है। इनकी हो सके तो आप आसपास में अगर इनको जानते हैं तो मदद जरूर कीजिए। छोटू लाल बसावा ने लिखा है, ये ओबीसी युवा बिना किसी राजकीय समर्थन के ओबीसी समुदाय के लिए निकला है। आम ओबीसी समुदाय को इसका पूर्ण रूप से समर्थन करना चाहिए। तो मंडल गांव यात्रा लगातार यूपी में घूम रही है, आपके भी आसपास निकले तो आप ज़रूर मदद कीजिए। और मेरठ में असुर वेब सीरीज देखकर एलएलबी के छात्रों ने लूटे आठ करोड़, सोचिए। तो दोनों पकड़े गए हैं और ये भी सोशल मीडिया पर वायरल खबर है। ये है रवीश कुमार, कह रहे हैं कि कोई अखबार तो हो जो मणिपुर के उन दोनों सांसदों का खबर छाप दे जिनको संसद में बोलने ही नहीं दिया गया। बीएसपी के ये हैं इंजीनियर रामजी गौतम, जिन्होंने विजयवाड़ा में अपने कार्यकर्ताओं से मुलाकात की है। तो बीएसपी लगातार सक्रिय है। और ये हैं एलविस यादव, जिनके एक वीडियो सोशल मीडिया पर तैर रहा है, जिसमें वो कह रहे हैं कि महिलाओं का काम है डस्टिंग करना, झाड़ू पोछा करना, बर्तन खाना बनाना, और उनके पास दिमाग नहीं होता है। ये कंटेस्टेंट हैं। तो सोचिए, संघ से जुड़े लोगों की स्थिति ऐसी ही होती है। इस तरह के भी लोग कमेंट कर रहे हैं, इनका संघ और से बीजेपी से लगाव है। ये तस्वीरें बहुत दुखदाई है, यूपी से आई है। प्रसव पीड़ा से तड़प रही महिला को वक्त पर नहीं मिली एम्बुलेंस। लखनऊ में राजभवन के सामने महिला ने सड़क पर दिया बच्चे को जन्म, प्री मैच्योर बच्चे बच्चा अब नहीं रहा। ये सोशल मीडिया पर वायरल खबर है। सोचिए, इस देश में आपको धर्म के नाम पर लड़ाने वाले मिल जाएंगे, धर्म के नाम पर चंदा लेने देने वाले भी मिल जाएंगे, लेकिन अस्पताल स्कूल की बात कीजिएगा तो आपका मुंह नोच लिया जाएगा, आपको विद्रोही देशद्रोही ठहरा दिया जाएगा। खैर, यूपी में लगातार ऐसा दिखने में आ रहा है कि जानबूझकर जो सरकारी ज़मीन है उस पर दबंग कब्जा कर रहे हैं, और ख़ासकर जो S C S T O B C के पट्टे की ज़मीन है उसको भी कब्जा कर रहे हैं। ये अंबेडकर नगर की तस्वीर है, जहां पोस्ट मनसापुर में ग्राम समाज की ज़मीन को दो विवेक सिंह और शैलेंद्र सिंह कब्जा कर रहे हैं, जिसका मामला अंबेडकर नगर डीएम के यहाँ विचाराधीन है। अंबेडकर नगर तत्काल कार्रवाई का निर्माण कर रोकने की प्रक्रिया करे। तो इस तरह की रोज़ मुझे ऐसे सैकड़ों फ़ोन आते हैं। अगर आप लोग के साथ इस तरह की घटना हो रही है तो आप लोग ज़रूर कोर्ट में जाकर मदद लें और एक वकील करके आ, आ, सरकारी आ, वकील करके न्याय की लड़ाई लड़ें।
लखनऊ में शिक्षा मित्रों का प्रदर्शन, बीजेपी सांसद वरुण गांधी बोले क्या शिक्षा मित्र सिर्फ चुनाव में याद आते हैं। और ये देखिए मुकेश सहनी लगातार रथ यात्रा लेकर निकले हुए हैं और फूलन देवी के, के जन्मदिन से पहले से यूपी में लगातार वो अति पिछड़े समाज को एकजुट कर रहे हैं। ये भी सोशल मीडिया पर खबर है। और ये देखिए 18 करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर से बढ़कर द्वारिका एक्सप्रेसवे की लागत 250 करोड़ प्रति किलोमीटर हो गई। इस देश में जो सबसे अमीर है वो कॉन्ट्रैक्टर होता है। आप जानिए कि इस देश का कॉन्ट्रैक्टर सब कौन है। इस देश के नब्बे पंचानवे फीसदी संसाधनों पर सवर्ण समाज का कब्जा है, जिसमें media, judiciary, college, university, bureaucracy, business और कॉन्ट्रैक्टिंग, कॉन्ट्रैक्टिंग का काम भी शामिल है। तो सोचिए एक किलोमीटर का सड़क के निर्माण में पहले 18 करोड़ रुपए लगने थे, अब 250 करोड़ रुपए लगेंगे। दरअसल एक CAG हैं जिनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू, आईपीएस, लिखते हैं कि इनको डर नहीं लग रहा है या इनको हवा पता चल गई है कि ये सरकार जाने वाली है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट है। और यूपी के अमरोहा की ये पूजा है, पेट से बंधी अबोध बच्ची, यही रिक्शा चलाती हैं। बहुत लोग इसको महिमा मंडित कहेंगे, मैं कहूँगा कि ये हमारे लिए शर्म का विषय है कि जिस उम्र में इस बच्चे को खिलौना चाहिए, घर में अच्छा पोषण चाहिए, ये मजबूर है। ऐसे लोग की मदद कीजिए, यही असली मदद है। ये तस्वीर देख लीजिए, अनअकैडमी का एक टीचर है, इसने सिर्फ इतना कह दिया, हम वीडियो नहीं सुना सकते हैं, स्क्रीनशॉट, कि पढ़े लिखे को वोट दीजिए, फिर क्या था। आप बताइए इसके पीछे कौन लोग पड़ गए होंगे। और बीज कांग्रेस और बीजेपी IT cell head के पिछले 10 ट्वीट के इंप्रेशन, सुप्रिया श्रीनेत सोलह लाख, सोलह लाख, अमित मालवीय 9 लाख। तो अमित मालवीय का लगातार जो है वो ग्राफ गिर रहा है। मैंने कल आपको दिखाया था कि इंडिया टीवी के एक सर्वे में और रूबिका लियाकत के एक सर्वे में कैसे मोदी जी हार रहे हैं। और यह गुप्तेश्वर पांडे, बिहार का पूर्व डीजीपी, ये नूह हिंसा में जो एक शख्स जिसको पूर्व गुप्तेश्वर पांडे मोनू मानेसर जैसे लोगों को पुरस्कृत कर रहे हैं, तो मोनू मानेसर नहीं है ये शख्स, ये ये कोई बिट्टू है जिसको ये ये स्वागत कर रहे हैं, मोनू मानेसर के करीबी लोगों में से हैं। सवाल है कि इस गुप्तेश्वर पांडे जब नौकरी में रहा होगा तो इसने क्या-क्या किया होगा, अं, अं, अंदाज़ा लगाइए। दरभंगा में एम्स का जो पीएम का दावा था वो फर्जी निकला है। नीतीश कुमार तो वहाँ के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं तेजस्वी यादव ने कहा है कि ये झूठ है। मैं और अनिरुद्ध विद्रोही पर अशोक भारती जी का भी ट्वीट आया है कि मैं इनको लगातार देख रहा हूँ, हम सबको इनकी मदद करनी चाहिए। और प्रियंका गांधी पर मध्य प्रदेश के किसी खबर को लेकर एफआईआर कर दिया गया है। और एक आदमी का एक आदमी को लेकर भ्रम जाल बुना गया, बताया गया IT cell का ऐसा सुरमा आज तक न हुआ। कहानियाँ गढ़ी गई, ये ट्रेंड करा देता है, झूठ फैला देता है, फला फला। असल में सबसे बड़ा झूठ यही था, ये छवि उतनी ही फेक है जितनी उनकी है। जब तक लड़ाई न थी खूब नाम कमाया, जब लड़ाई हुई तो चित हो गए। लगातार बीजेपी IT cell अब बैकफुट पर है, जो सोशल मीडिया पर मैं आपको दिखा रहा हूँ।
और सैफई चलो, मंडल यात्रा सैफई पहुंचने वाला है, उसमें भी आप शामिल हो सकते हैं। तो लगातार सोशल मीडिया पर खबरें छाई हुई है जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसलिए मैं कह रहा हूँ सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है। और शिवपाल यादव ने भी ट्वीट किया, अखिलेश यादव ने भी ट्वीट किया, तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। और ये वो तमाम छोटी-छोटी खबरें हैं जो आपके लिए बहुत बड़ी है। इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस देश में चल क्या रहा है, एग्जैक्टली आपको पता चलता रहेगा और इससे आपको राय बनाने में आसानी होगी। मैं इसलिए कह रहा हूँ टीवी अखबार वो जो जो दिखा रहा है वो दरअसल खबर नहीं प्रचार है। बीजेपी के दो कार्यकर्ता, आरएसएस के, सवर्ण समाज के दो कार्यकर्ता आपके घरों में, एक टीवी और अखबार, उनसे बचेंगे तभी आप अपनी राय बना पाएंगे। सोचिए, डीआरडीओ के वैज्ञानिक प्रदीप कुरुलकर आरएसएस के सदस्य हैं, पाकिस्तान को खुफिया जानकारी देते हुए पकड़े गए थे। अब चार्जशीट से बड़े खुलासे हुए हैं। एक पाकिस्तानी जासूस के इश्क में ऐसे पड़े कि रुस्तम यूएवी, अग्नि छः missile launcher, BrahMos defence drone सब सौंप दिया। ये सिर्फ प्रेम का मसला नहीं है, ये सब पैसे के लिए किया गया होगा। और सोचिए कोई दूसरी कम्युनिटी के लोग होते तो उस पूरी कम्युनिटी को बदनाम कर दिया जाता। भारतीय मूल के अमेरिकी डॉक्टर सुदीप्त मोहंती ने फ्लाइट में जो घटना की है, जो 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 उसको लेकर सोशल मीडिया पर वायरल है। अखिलेश यादव ने ट्वीट किया है, देखिए ये तस्वीरें आपको दिखा रहा हूँ किस तरह से महात्मा गांधी, आचार्य विनोबा भावे और जयप्रकाश जी के वैचारिक विरासत के प्रतीक वाराणसी के सेवा सर्व सेवा संघ पर बुलडोजर चल गया है, जो सोशल मीडिया पर वायरल है। और ये प्रधानमंत्री का आज का सबसे वायरल वीडियो कि एम्स बन रहा है। और ये तमाम खबरें हैं जो जो सोशल मीडिया पर वायरल है। मैं इसलिए कह रहा हूँ सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia. ये तमाम वो खबरें हैं जो आपको कोई टीवी अखबार नहीं दिखाएगा। मेरी कोशिश होती है कि ये खबरें जो इस देश के आम लोगों के लिए ज़रूरी है, गरीबों के लिए ज़रूरी है, वो लाया जाए। और भारतीय हॉकी टीम ने चैंपियंस ट्रॉफी जीत ली है, उनको बधाई। ये भी खबर टीवी अखबार पर गायब है। तो अभी सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग में है प्रधानमंत्री का वो झूठ जो उन्होंने बोला। और सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार से पाँच साल में हुए एक सौ तिरासी एनकाउंटरों का ब्यौरा मांगा है। तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल हैं। आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए क्योंकि आपकी प्रतिक्रिया बहुत ज़रूरी है। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।